नमस्कार दोस्तों, आज का क्वेश्चन हमारे पास है क्वेश्चन नंबर 80, गेट 2023 का क्वेश्चन है। क्वेश्चन कह रहा है consider two identical spin one upon two particles labelled one and two in the spin product this one. Question कह रहा है ना, दो नॉन आइडेंटिकल स्पिन पार्टिकल्स हैं हमारे पास, एक को वन नाम दिया गया है, ठीक है, एक को दो नाम दिया है, कोई बात नहीं। स्पिन हमें दे रखा है वन अपॉइंट टू है। अब देखो, हम भली भांति हम जानते हैं जब स्पिन हमारे पास वन अपॉइंट टू होती है तो दो स्टेट में बेसिकली वो हो सकता है प्लस वन अपॉइंट टू और वो हमारे पास माइनस वन अपॉइंट टू। तो यानी देखो ये कैट की फॉर्म में लिख रखा है हमारे पास इस तरीके से, ठीक है, ये स्टेट की वो बात कर रहा है, है ना, ये हमारे पास वन अपॉइंट टू है तो दो स्टेट पॉसिबल होती है ना, हम भली बात ही जानते हैं। तो इनको हमने क्वांटम मैकेनिकली लिखा है कैट, कैट की फॉर्म में। तो क्वेश्चन कह रहा था Hamiltonian of the system is, Hamiltonian दे रखा है सिस्टम का, where S one and S two are the spin operators. S one and S two क्या है, spin operators of particle 1 and 2 respectively, where lambda is the constant, what is the expectation value of h in the above state? Expectation value पूछ रहा है। अब देखो बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा सरल क्वेश्चन है, कुछ भी नहीं है इस क्वेश्चन में, ठीक है ना, कई तरीके से अप्रोच कर सकते हैं। अब हम, मैंने क्वांटम मैकेनिक्स अभी तक स्टार्ट नहीं किया है, लेकिन मैं atomic and molecular physics में हमने जितना किया है उसके हिसाब से मैं इस क्वेश्चन को आपको बताता हूँ। बहुत ज़्यादा सिंपल है। अब देखो हैमिल्टोनियन हमें कितना दे रखा है, हैमिल्टोनियन दे रखा है four lambda h cut square S one upon में एस टू, ठीक है। अब दो, दो, दो पार्टिकल हमारे पास, एक वन है एक टू है, दोनों का स्पिन दे रखा है, तो टोटल स्पिन क्या आ जाएगा दोनों का हमारे पास कंबाइंड फॉर्म में, S one plus S two ही तो होना चाहिए या नहीं, समझ में आया। यहाँ से मैं क्या निकाल सकता हूँ, ये आएगा मेरे पास, हम भली बात ही जानते हैं कि दो वेक्टर का सम करके एक तीसरा वेक्टर मिल रहा है, तो वेक्टर एडिशन से हम क्या है रिजल्टेंट यही तो आएगा हमारे पास, ये आ जाएगा two S one dot S two. ये S one dot S two ही तो चाहिए मुझे यहाँ रखने के लिए, तो मैं यहाँ से क्या निकाल लूँगा, ये मेरे पास S one dot S two कितना आ जाएगा, one upon two S square minus S one square minus S two square. समझ में आ गई बात, ठीक है, कोई डाउट है। अब ध्यान से देखो, ये चीज़ आ गई हमारे पास, है ना। अब हमें हैमिल्टोनियन कितना दे रखा है, हैमिल्टोनियन दे रखा है, यही तो दे रखा है हैमिल्टोनियन हमें, ठीक है। अब हमें एक्सपेक्टेशन वैल्यू पूछ रखी है, तो एक्सपेक्टेशन वैल्यू क्या होगी, ये तो कांस्टेंट है, बाहर आ जाएगा। तो जो expectation value S one dot S two की होगी वही मैं हैमिल्टोनियन से के निकाल सकता हूँ यदि मुझे इसकी एक्सपेक्टेशन वैल्यू पता चल जाए। ये हम ऑलरेडी बता निकाला है मैंने, ये हम मैंने आपको बताया ही हमारे पास कितना है, ठीक है ना। अब देखो हमारे पास स्पिन कितनी, मैग्नीट्यूड कितना होता है हमारे पास, S square S S plus one H cut square, यही तो होता है। और यदि एस वन किसके लिए क्या होगा, S one S one plus one H cut square, और एस टू के लिए कितना होगा, S two S two plus one H cut square. ये एक्सपेक्टेशन वैल्यू होती है एक्चुअली में। तो यहाँ पे देखो जब एक्सपेक्टेशन वैल्यू मैं निकालूँगा ना S one dot S two, तो मैं क्या लिखूँगा, देखो एच कट स्क्वायर तो सभी से बाहर आ जाएगा, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पे एस एस प्लस वन। अब ध्यान से देखो एस वन एक्चुअली क्या है, वन अपॉन टू ही तो है। तो यहाँ जब मैं वन अपॉन टू लिखूंगा, यहाँ वन अपॉन टू लिखूंगा प्लस, तो ये कितना आ जाएगा थ्री अपॉन फोर, समझ में आया। तो यहाँ थ्री अपॉन फोर आ जाएगा, यहाँ माइनस एस टू के लिए भी इसमें वन अपॉन टू रखूंगा तो थ्री अपॉन फोर आ जाएगा। तो मेरे पास बेसिकली बना क्या, एच टू का square S S one plus और ये तीन बटे में दो, ये आ गया हमारे पास। समझ में आई बात या नहीं आई, ठीक है। अब देखो रिजल्टेंट एस क्या होगा, देखो हमारे पास एस वन कितना है, वन अपॉन टू है, एस टू कितना है, वन अपॉन टू है, तो this implies that total spin कितनी आएगी हमारे पास, मिनिमम वैल्यू जीरो आएगी, मैक्सिमम वैल्यू कितनी आएगी, वन आएगी, है ना। अब देखो मिनिमम में एक एक जोड़ दो तो मैक्सिमम तक पहुंच ही गए, तो मतलब यही दोनों ही है और कोई सा नहीं है, ठीक है। थ्योरी में मैंने अच्छे से बता रखा है किस तरीके से हम निकालते हैं। अब हमें क्या करना, पहले हम एस जीरो के लिए निकालो, है ना, four S is equal to zero, तो ये हमारे पास कितना आ गया, जब हम यहाँ पे क्या रख देंगे, जीरो रख देंगे, क्या रखेंगे जीरो, तो ये पूरा जीरो हो जाएगा और ये minus three upon four H cut square आएगा। समझ में आ गई। उसी तरीके से हमारे पास जो हैमिल्टोनियन की एक्सपेक्टेशन वैल्यू आएगी ना, क्या आएगी, फोर लैम्डा एच कट स्क्वायर, और ये पूरा है ना minus three upon four H cut square. Four से फोर कटेगा, एच स्क्वायर से एच स्क्वायर कटेगा, तो माइनस के थ्री लैम्डा आ गया एक तरीके से। अब एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ हैमिल्टोनियन की क्या होती है, एनर्जी तो होती है, तो ई वन मान लो इसको एक तरीके से, क्योंकि एक एस जीरो के लिए निकालना है, एस वन के लिए भी निकालना है। अब देखो four S is equal to one के लिए निकालो, हमारे पास कितना आता है, अब यहाँ पे जब वन रखेंगे, वन प्लस वन कितना हो जाएगा, टू एट टू आएगा, तो two minus three upon two कितना होगा हमारे पास, ये आ जाएगा, देखो फोर, ये टू टू जो four minus three upon two यानी वन अपॉन टू आ गया। यानी यहाँ पे ना देखो कुछ नहीं करना, वन रख दो, ये सिंपली बेसिक सी कैलकुलेशन है, ये आ गया, अंदर वन अपॉन टू आएगा, बाहर नीचे टू है, तो ये बन गया, ठीक है ना, समझ में आ गया। अब देखो तो उसी तरीके से एक्सपेक्टेशन वैल्यू अब इस केस में क्या हो जाएगी, four lambda upon h cut square, और यही तो था हमारे पास एक्स, ठीक है। तो four lam four lambda h cut square, तो ये एच कट स्क्वायर अपॉन में फोर, एच कट स्क्वायर से एच कट स्क्वायर कट गया, फोर से फोर कट गया, तो सिंपली हमारे पास क्या बचा, लैम्डा बचा। तो ये क्या हो गया, एक तरीके से ई टू आ गया, है ना। और वो हमसे एक्सपेक्टेशन वैल्यू क्या, एवरेज ही तो पूछ रहा था, तो दोनों को जोड़ के आधा कर दो, तो minus three lambda plus lambda upon में टू, तो कितना आएगा, माइनस टू लैम्डा अपॉन में टू, और दो से दो को काट देंगे तो क्या बचा, खाली माइनस लैम्डा बचा। समझ में आ गई बात, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या हो गया, क्वेश्चन खत्म, और हमारा आंसर आएगा, कितना आएगा हमारा आंसर, हमारा आंसर आएगा माइनस के लैम्डा, ठीक है। तो वो पूछ रहा था ना एक्सपेक्टेशन वैल्यू बताओ एबव स्टेट्स में कितनी होगी, तो वो हमने निकाल लिया। तो मिलते हैं अगले क्वेश्चन में, तब तक पढ़ते रहिए, धन्यवाद।